हाई अबरीवन वेलकम बेक टू न्यू पोड़कास और आज हमारे साथ हैं आयू जेंसर और आयू जेंसर के बारे में बता दू तो सर 2022 के अंदर ITDAB इंदोर से पास आउट है और सर ने गेट CS किलियर किया हुआ है और अभी कोगनीज एंड में सर बर्क कर रहे हैं तो सर से आज हम कोर ब्रांचिस के बारे में और भी आपके कॉली रेलेटेड काफी सारे डाउट आए हैं उन सब के हम सर से आंसर जान रहे होंगे तो सब से पहले सर अपना एक प्यारा सा इंट्रोडक्शन देंगे उसके बाद हम अपना ये सेशन स्टार्ट करते हैं तो सर व पुल हं पनी कमधी लिए इन इंटिन व्हाय थी तो चलिए अब हो अपने सेशन स्टार्ट करते हैं तो आप लोगों ना ये स्वेजये हीं उससा ही हम स्टार्ट करते हैं तो सब सब पहला कोशेन आ रहा है गैट एक्जाम से रेलेटेड कि फ्रोम बिचिआ सुट भी स्टा इस लुकुल ने होती पूप ग्जेट का फुलवन आतर्फॉर्स आहरा है मतला तक एक तरह की सा की अपकर थेटेल में जाने की जोड़ती है बस्यां को कौप बस्यात की बेसिक अगर बोलो तो वन-यर इस इननल फॉर देट करना चीजिए है कि आपका इंप्रेस्ट की सेच जारा है अगर आप लाइक मेकनिकल सिविल से कर रहो तो आप किस थैप के करिया औक शेड़ा पी इस घरेगा निए होगा या पो सभी गाइड़ा होगा या फिर आपने स्कोचा होगा कि रहें कुछ भी हो अच्छा को जोईन कर लेगेते हैं ज आप कर सकते हूं तो फिर भी एक दो साल आपको एक्षभ हो कि कॉलिज में किस टाइप से पड़ा रहे लाइक एक गुरूप बनाना चेहिए किस टाइप किस ट्रूइंट से आपको आगे क्या करना है लोगों से घाइडेंस लेना चाहिए लाइक क्या कि अमारे बैटर हैगा सीजी विकितने मैंटेन करने ये सब सीनियर्स अच्छे से बदा देतें एंड सीनियर्स अकॉर्डिंटो में आटी के सीनियर्स बहुत अच्छे हैं अगर आटी में तो बहुत अच्छी बाते हैं वाईकि दूसर कॉलेस में भी अच्छा सीन होगा उसका इडिया नहीं बट फिर भी सीनियर्स के सीनियर्स के सीनियर्स में आ रहो एंड लाइक फॉर्स्ट यर से बिगन का जॉब में जाना है अगर तुमको पता है कि end of the day तुम अगर बस जाना जॉइन करना होती है या फिर आइटी वगेरा इस टैट से करना है तो उसके लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं तो आई होप की लगवग आपके गैट एक्जाम से रिलेटेट सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे सब्सक्राइब बहुत है अच्छी तरीकिसा गैट एक्जाम को एक्स्प्लेइन किया है तो चलिए चलते हैं नेक्स डाउट की तरफ नेक्स डाउट है डज फास्ट यह सीजीपी अ मैंटर इन प्लेस मैंट विको जादा तर जो फास्ट यह में आये हैं उन लोगों के एच्छे सीजीपी नहीं बने तो यह कुश्चन अगर मैं अगर मैं अपनी बात करूं मैंने फिर्स्ट यह के सीजीपी तो डाउन कर दे से आइधिंक मैंने 6.47 थे विकोस दो मैं बट तो बजीवन यह इन यह इन यह इन दो फिर्वी कुछ सब्जिक्ट पर मार्ट गए थे एंड ग्रिश्ट ते ती यह तो कुछ भी से जिजीपी थे तो जो फर्स सेमिस्टर में 6.4 से उसके अभी एंड तक 7.84 तो दूसर सेमिस्टर में 7.8 पर से आ रहे थे बट फिर वह एवरेज होके 7.84 एंड हाँ यह जो सीजियर स्कोर्ट रहे सेवेंड पर पॉंट रहे सक्ड़ों जब पर होता कि अजब पर हुम जो पांच लोगों को एंड उनको लग रहा कि 10-10 लोग एलिजीबर हैं फिर वो नहीं देखते हैं कि तुम में कितने स्केर्स हैं तुम्हारे एज़मे में तुमने बहुत कुछ करकर रखा है वो फिर उसके जियान देते हैं वो उससे सीजी पर देखते हैं कि इन मेंसे जिनके से जएपी के से से रेलेटेड डाउट कलिया सोगा हो यह होगा अब चलते हैं हम एक्ouldân क्यों चलिंद धन होना जार конц कैस्ते हैं कि इस्कता लिडु चैइफ यह लोगत पाहदा मिलेगा तो सर इनका फाइदा तो सिर फाइदा रहता या नहीं तो ं arrogance अब यार तुम्हारे पास सर्टिफिकेट है पर तुमको पता नहीं बूचीच कैसे हो रही है तो इस चीछ से सो बेसिकली जितना उस चीछ से सीख सकतो उसको सीख ते रहो एंड प्रफोट अपने माइड में आ लो कि यह सब सीखा को सर्टिफिकेट्स लगाने के समय विल्कुल नहीं रहता है लाइक अगर कोई बोलता है कि यह सर्टिफिकेट्स लगा सकते हो बसे राइग को लिख सकते हो कि इस चीछ को दर्सकार पर यह कुछ अच्छे घाते कॉर्स करके रखें आपका यह डाउट क्लियर हो गया होगा अब चलते हैं नेक्स कोशन है वाइ मोस्ट पूप पीपल मुग तू टेक कंपनीज विकोश सर भी मैकनिकल ली और टेक कंपनीज में चलेगा तो सर इसका आंसर वह अच्छी तरीके से देस पाएंगे मैं समझता हो होता है कि मैकनिकल और सिविल की कंपनीज कंपनीज वह तुम आती है और अगर आती भी है तो लाइक आटी सेक्टार साइट से ही आती है और वह भी मास रेकूटर की रूप में जो चाहिए बिकास मेने खुंदे पूस्टैपी इशू सुष करेंगे तो यह तो इस थाप की सिनाइटों बनते है इस टाइप के के से कैसे कोलिज में कि अलाओ कर दिया टेस्ट पर सारे क्लियर कर दिया उसके बाद इंटर्वी में उनने बोला की मेकनिकल एड़ इस ताइ के बाद जाहतर कंपनी का डाउनसौल थोड़ा होड़ा सा है और पुछ केसे से भी मेकनिकल वालों को सिर्फ एक्स्पियेंस ब्लोग चाहिए अब अगर तुम इस टाइप केसे से जॉप्स की थोड़ी कमी है तुम ही देख सकता हो आईटी से प्लेस्मेंट में हो रहे है इ तो आई हग कि आपका यह डाउट के लियर हो गया होगा अब चलते हम नेक्स्ट कोशिशन की तरह नेक्स्ट कोशिशन है करियर ऑप्शेंस इन को ब्रांच जाद है लाइक मेरा एक फ्रेंट है तो वह वह विद फिर इंसी मोडी ही ज़िए उन उन्लाइक रूपीस से ब्ली थो अगर कोई अईडिया दिमांग में एंड उसको अपने अच्छे इम्रिमेंट कर दिया ब्लाइक में च्रिए जो पर आउपशन तो इसा नोग चाहित भी पर नहीं ब्लाइक टू औरॉप न्शन कर सकते हो या किसी भी आरा वांग कर सकते हो आज की जमान में चीजे कंपेर तो जिसके पास वह आइडिया नहीं आया है एंड रिक्वार्मेंट्स अपने को समझना पड़ेगा कि रिक्वार्मेंट के लिए एंड अगर वह चीच वर्ट कर जाती तो बच करम हो गया तो आई हो कि आपका यह डाउट क्लियर हो गया होगा अब चलते हैं मूब तू टेक कंपनीज को सर भी मैकनिका ली और टेक कंपनीज में चलेगा तो सर इसका आंसर वह अच्छी तरीके से देशा पाएंगे मैं समझता हूँ आइटी में अच्छी अभी खदरना वालबू मैं अभी चायट जीपिटा यह है तो मैंने बॉस्प बचाएंगे बगार रहा है तो मिने बस चायट चायट श्रू इसमें क्या इस्व है को है तो वह जो है उसको करेक्कर करें चाहिए तो इस टेकर चीश नेवे ने बड़ो अभी जो है वो ज्यादतार IT सेक्टर में हो रहा है अब मैं कार जो है वो बन चुकी है जलाज साथ हो उसकी डिजाइन चेंज करोगे मॉडल चेंज करोगे अगर प्रोडक्शन साइट जा रहे हो तो उसमें पी कुछ ज्यादा है निक जो जो चीजे बहुत पहले से जलती है एंग इसमें ज्यादा कुछ इंपर्माइट करा जासता है बट IT सेक्टर इसमें कुछ इंपर्मेंट के चांसे से है जाज़ सेथा लोग IT सेक्टर में हायर हो जाते है तो चलते हैं अपने नेक्ट कोईशन की और कोईशन की और नेक्ट कोईशन की और नेक्ट कोईशन का कि अगर हमें कोडिंग नहीं करना तो हमारे पास क्या-क्या का ओप्शन्स हैं कि जिनसे हमारा प्लेसमेंट हो जाए आप्शन्स हैं बस यह है कि सेल रित्ती नहीं रही एस केंपर टू कोडर सो ऑप्शन तो बहुत सरे लाइक मैनेजरी रोल्स की होते हैं IT सेक्टर, IT सेक्टर में अगर जाओगी तो लेकिन लेकिन कोडिंग के बिना ऐस सच ऑप्शन देंगे पर फिर भी अगर मैं यह मान के चाहँ कि कोडिंग से तुम डेसे काथ करो तो अगर डेसे नहीं भी करते हो तो फिर भी तुम फ्रेंट डेवलप्मेंट साइट या बैकेंट डेवलप्मेंट की साइट पर जा सकते हो तुम डेटाबेस एडिटर बन सकते हो या इस स्क्रिप्टिंग कर सकते हो तो उसकी साइट जा सकते हूं आई पी सेक्टर रहा है कि तुमने बस एका प्रोग्राम लेंगर चाली हो गया इसमें इस लाइक अपने को सीखना रहा है थीज को अब जैसे में चौप कर रहा हूं पहले आप्र मिशन में हुआ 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 हु आपको इस चीज में अपने को करना रहता है तो चल यह चलते हैं अब हमने नेक्स्ट कोशन कियो और नेक्स्ट कोशन है फस्ट एयर एंड सेकंड डियर रोल्मैप के बारे में देखो सबसे पहले तुमको सबसे पहले एक प्रोग्रामिंग नेंगर जैस्टिस करना है ओके सब्सक्रट है प्रोग्रामिंग नेकूज करती का प्लेसमें पैथन नेकरती का फ्रम्रामिंग नेकरती की यह प्लितम थाउं कमांड 6 के अपने क्ला में वक७ाल प्रोग्र्ट कोशन है तो मैं बोलुंगा की c++ शिया जावा को पकड़ँ आपना रहताँ अपना command लाओ, उसके बाद आपको करना है data structures and algorithm, इसमें इस्टार्टिक करना है अगर आप 400 questions भी अच्छे ते कर रहा हूं चार सा question अपने कर रहे है, so that is more than sufficient, नव बबबर भाया कि एक DSA sheet में जाएगी, अपना college की DSA sheet में जाएगी, जो में sheet अच्छे अच्छे अभी उसको कर दो, as compared to that you are going to science and questions कर रहे हो, so I would suggest कि DSA sheet पकड़ो and try करो, कि उसको खतम कर दो, it will take time because coding is not easy, and you will continue to do this and you will continue to do this and you will continue to do this and continue to do So, if you have two questions, you will continue to do something in your mind, so you will continue to do something in your mind, so you will continue to do something in your mind, so what can you do, like four subjects we have, Computer Networks, Operating System, DBMS, Object Oriated Programming, ये चार सब्जेक को अच्छे सब्जेक को अच्छे सगरे पनानी है, because if data science, database administrator बनना है, DBMS काम आने बाला है, DBMS में भी अज़ग अज़ग चीज़े लेती है, like PL, SQL आगे हमारे पास, Programming, like Procedural Language, इस टैप से आगया हमारे पास, SQL आगया है, MySQL आगया है, बहुत सारी जीज़े, तो उसमें देख सकते हो, and web development site जजा सकते हो, या Python की site जा सकते हो, Python Artificial Machine Learning, so chances होता है, so अभी second year में तो at least ये करना है, कि अपना DSA खतम करना है, and programming and DSA, second year में इस्ता करना है, and अच्छी grip उसमे लानी को बढ़नी है, अगर gate site जाना चाहते हो, तो fourth year में gate इसमें चाहते हो, बाकि तो गेंगे, मैं ये बोलना चाहूँगा कि इस चीज के लिए time तो निकालना पड़ेगा, and जो first step तुम ले तो बस वो ही difficult देता है, like जब मैंने अनकाद वे पर educator के रूप में अप्लाय कर रहा था, I applied in January 2019, and मैं first year second semester में तो शहर्ट तर उस time पे, so January 2019 में मैं अप्लाय कर रहा था, मैंने जब first अपना demo वीडियो बनाया था, उसके लिए मुझे कम से कम पांच जी लगे थे, and starting की 5 classes देने के लिए मुझे कम से कम एक महीना लगा था, and उसके बाद क्या होगा, उसके बाद 3-4 महीने बाद, एक महीने में 100 classes step से possible होड़ा था, मेरे लिए है, so first step, starting में थोड़ी hesitation होगी, like मैं एक introvert था, अभी थोड़ा exovert type दिक्रा होगा, but उसके बेरे में introvert था, so जैसे मैंने start था, धीरे धीरे, इसके again होज़े आती है, like जब मैं teach भी करता था, तो अलग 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 इसको this teach से बढ़ा सकते हैं, उसमें थोड़ा interest आता, कि इस focus step से बढ़ाते हैं, दूसरे लोग step से बढ़ा रहे हैं, मैं इसने अच्छा बढ़ा सकता हूँ, यानि competition भी बनाता है, एंड वो धीरे दिच्छी होते गई, तो I hope कि आपका ये doubt clear हो गया होगा, और यही हमारे सारे questions थे, और भी आपको कोई question रहता है, तो आप comment कर सकते हैं, और सरका भी एक YouTube channel है, बहुत अच्छी videos बनाते हैं, वह आप चेक कर सकते हैं, उसका link में description box में दे दूँगा, और सर गाइड करते रहते हैं बच्चों को, अगर आपको भी चुड़ना है, तो सर का ये एक WhatsApp group, और सर भी काफी अच्छी चीज़ा करते रहते हैं, तो आप उससे जॉइन कर सकते हो, और जो भी आपको doubt हो, आप सर सर पूछ लेना, सर के Instagram handle का link में description box में दे दूँगा, तो thank you sir, podcast में जुड़ने के लिए, सर ने बहुत ही अच्छी तरीके से सारे questions के answer दिये, तो इसलिए साथ मिलते हैं किसी नई podcast में कब तक के लिए, बाइ बाइ